जेपीएससी इस बार फिर से विवादों में है। पिछले एक महीने से जेपीएससी के अभ्यर्थी आंदोलनरत हैं। इससे पहले भी भाजपा के कई लोग इनके समर्थन में जा चुके हैं, उन पर लाठियां बरसाई जा चुकी हैं, केस मुकदमों का भी दौर चलता रहा और कई तरह की मांगें उठ उठती रही हैं। इसे लेकर रामगढ़ में भी प्रेस कॉन्फ्रेंस किया जा रहा है। रामगढ़ में राजीव जायसवाल जी जो भाजपा के नेता हैं, उनसे आज हम लोग बात करेंगे। क्या है मामला और क्यों कर रहे हैं आप लोग प्रेस कॉन्फ्रेंस?
देखिए, सातवीं जेपीएससी मौजूदा हेमंत सोरेन जी की सरकार जो उनके नेतृत्व में जो सरकार चल रही है, उनके द्वारा जेपीएससी के माध्यम से सातवीं जेपीएससी का जो है एग्ज़ाम कंडक्ट किया गया और लगभग पाँच लाख जो है छात्र इस परीक्षा में भाग लिए हैं। उनकी परीक्षा हुई और जब परीक्षा फल का प्रकाशन हुआ तो परीक्षा फल के प्रकाशन में काफ़ी त्रुटियां हैं कि एक ही कमरे से, एक ही एग्जामिनेशन सेंटर से कई छात्र पास कर गए जिनका सीरियली रोल नंबर है। दूसरा कि जो अनुपस्थित हैं उनको भी इस एग्ज़ाम में पास कर दिया गया और कई ऐसे त्रुटि हैं कि कट ऑफ कुछ है और जो है कि कुछ लोगों को पास कर दिया गया, तो कई ऐसे त्रुटि हैं। और जेपीएससी पर, जेपीएससी के विरोध में यहाँ के युवा जो हजारों हज़ार की संख्या में आंदोलन कर रहे हैं इस परीक्षा फल के विरोध में, और ये आंदोलन लगातार महीनों से चल रहा है। हजारों हज़ार युवा, हजारों हज़ार छात्र आंदोलन कर रहे हैं। तो इस आंदोलन का नैतिक समर्थन भारतीय जनता पार्टी प्रदेश स्तर पर भी कर चुकी है और हम लोग क्षेत्रीय स्तर पर भी करते हैं।
जेपीएससी के चेयरमैन पर, चेयरमैन जो वर्तमान में अभी हैं अमिताभ चौधरी जी, उन पर भी हमेशा भ्रष्टाचार के आरोप लगते रहे हैं, पहले भी लगे हैं, बाद में भी लगे हैं। और अभी जो देखा जा रहा है जेपीएससी चेयरमैन के बारे में कहा जा रहा है, जेपीएससी के सदस्यों के बारे में कहा जा रहा है, आपका इस पर क्या कहना है?
देखिए, अमिताभ चौधरी जी झारखंड को चारागाह समझते हैं और चारागाह समझकर वह झारखंड में काम कर रहे हैं। आपने देखा होगा कि जब वो जेएससीए के अध्यक्ष थे और उस दरमियान उनके ऊपर एक सौ छियानवे करोड़ की बड़ी राशि का गबन का उनके ऊपर आरोप है और वो मामला न्यायालय में चल रहा है, न्यायालय के द्वारा उनके ऊपर सम्मन भी जारी किया गया है। तो इतना संगीन आरोप, इतना बड़ा आरोप जिस शख्स के ऊपर हो, जिस व्यक्ति के ऊपर हो, उस व्यक्ति को जेपीएससी जैसे स्वायत्त संस्था का चेयरमैन बनाना ये अपने आप में झारखंड के लिए एक दुर्भाग्य है और झारखंड सरकार का भी यह दुर्भाग्यपूर्ण फैसला है कि ऐसे व्यक्ति को जेपीएससी का चेयरमैन बनाया। साथ ही साथ उनके सदस्यों की हम बात करें तो जो है अजीता भट्टाचार्य, जो प्रोफे जो है जेएमएम के महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य की पत्नी है, उनका पॉलिटिकल बैकग्राउंड है।
डॉक्टर जमाल अहमद, वो कांग्रेसी नेता आलमगीर आलम के रिश्तेदार हैं। प्रोफेसर अनीता हंसदा, वो जेएमएम के बड़े नेता के रिश्तेदार हैं। तो ऐसे लोगों को जेपीएससी में बैठा दिया गया है जिनसे हम निष्पक्षता का उम्मीद नहीं कर सकते हैं, जिनसे हम ईमानदारी का उम्मीद नहीं कर सकते हैं, वैसे लोगों को बैठा दिया गया। तो झारखंड के लिए ये बहुत बड़ा कलंक है कि जेपीएससी ऐसी संस्था जो सबसे बड़े सेवा के लिए, सबसे बड़े नौकरी के लिए परीक्षा आयोजित करता है, उस संस्था में ऐसे ऐसे लोग बैठ जाएंगे तो झारखंड के लिए बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण विषय है।
इसमें भाजपा तो पूरी तरह से इनका साथ दे रही है, इस आंदोलन में भाजपा साथ दे रही है। भाजपा पर पहले भी लाठीचार्ज हो चुका है और केस भी दायर किया गया है। ऐसे में आप लोगों का अभी अब अगला रुख क्या होने वाला है? इस आंदोलन को अब किस मोड़ में पहुंचाने की तैयारी है, चल रही है?
देखिए, भाजपा ने जो आज अपना स्थान बनाया है वो संघर्ष के बदौलत बनाया है। संघर्ष के बदौलत ही विश्व की सबसे बड़ी पार्टी हमारा संगठन बना है और हर अन्याय के खिलाफ, हर शोषण के खिलाफ हम सभी भाजपा के कार्यकर्ता हमेशा लड़ाई लड़ते हैं, खड़े रहते हैं। आज जो पाँच लाख छात्रों के भविष्य का सवाल है तो ऐसे विषय को कैसे हम छोड़ सकते हैं? चाहे हमारे ऊपर लाठीचार्ज हो, चाहे हमें जेल जाना पड़े, चाहे पुलिस का प्रताड़ना का शिकार होना पड़े, हम सारी बाधाओं को दूर करते हुए, सारी बाधाओं को झेलते हुए हम जो है इस आंदोलन को समर्थन करते हैं। चूँकि झारखंड संघर्ष की धरती है और संघर्ष के बदौलत ही इस राज्य का निर्माण हुआ है, तो हम सभी भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता, भारतीय जनता पार्टी के नेता जेपीएससी के अभ्यर्थियों के साथ पूरी मुस्तैदी के साथ खड़े हैं। उनके हर सुख दुख में हम लोग खड़े हैं और तब तक खड़े हैं जब तक इनका आंदोलन चलता रहेगा और जब तक आंदोलन का कोई परिणाम नहीं निकलता, हम सभी भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता और नेता इनके साथ हमेशा खड़े रहेंगे।
मतलब रामगढ़ से जो अभ्यर्थी जाएंगे वहाँ मुख्यमंत्री आवास का घेराव करने के लिए, उसमें आप लोगों का समर्थन और आप लोग भी वहाँ उनके इनके कदम के से कदम मिलाते हुए आगे बढ़ेंगे, ऐसा ही आपका कहना है?
देखिए, विरोध करना ये हमारा लोकतांत्रिक अधिकार है और भारत के संविधान ने विरोध करने का अधिकार हमें दिया है। और बिल्कुल जो है ये आंदोलन जो है वो बिल्कुल जो है शांतिपूर्वक ये आंदोलन चल रहा था। आपने देखा होगा कि पिछले बार जेपीएससी चेयरमैन से उन अभ्यर्थियों ने मिलने का समय मांगा था और उन्होंने जब समय दिया तो सभी लोग इकट्ठा होकर शांतिपूर्ण जुलूस के माध्यम से जा रहे थे, लेकिन बीच में पुलिस रोक दी और लाठीचार्ज की, उनके ऊपर मारपीट किया, उनके साथ महिलाओं के साथ भी मारपीट किया।
भाजपा नेता भी इसमें
और इसमें हमारे दो दो विधायक थे, माननीय भवनाथपुर के विधायक भानु प्रताप शाही जी और हटिया के विधायक नवीन जायसवाल जी, दोनों के ऊपर लाठीचार्ज किया गया। तो जब एक विधायक के साथ यहाँ की सरकार के द्वारा लाठीचार्ज कराया जा रहा है, उनके ऊपर एफआईआर कराया जा रहा है, तो आम छात्रों का, आम नौजवानों का हम सोच भी नहीं सकते हैं कि उनके साथ किस प्रकार से क्रूरतापूर्वक यहाँ की सरकार व्यवहार करेगी। लेकिन इन सब चीज़ों से हम डरने वाले नहीं हैं, क्योंकि हम जो है लड़ने में विश्वास रखते हैं, हम संघर्ष करने में विश्वास रखते हैं और किसी भी प्रकार का हमको लाठी का डर हो, केस का डर हो, जेल का डर हो, उससे हम डरने वाले नहीं हैं। हम लोग हमेशा लड़ाई लड़ते रहेंगे।
ये थे राजीव जायसवाल जी, जिन्होंने खुलकर कही कि हम डरने वालों में से नहीं हैं, हम अभ्यर्थियों के साथ रहेंगे। अब हमारे साथ में एक और अभ्यर्थी मौजूद हैं, भारती कुशवाहा जी। इन्होंने भी जेपीएससी की परीक्षा दी थी और इनसे जानेंगे कि क्या मामला है और अब क्यों ये लोग आंदोलित हैं।
जिस तरह से जेपीएससी में आज पैंतालीसवां दिन है इस आंदोलन का और जब से रिजल्ट आउट हुआ है उस दिन से इसके नए नए खुलासे हो रहे हैं। पहला खुलासा ये हुआ कि बच्चे सीरियली नंबर से पास हुए। दूसरा खुलासा हुआ कि जो प्रेजेंट नहीं थे वो भी पास हो गए। तीसरा खुलासा ये हुआ जब हम हम लोगों ने आंदोलन किया तो हम लोग को कटअप दिया गया। जब कटअप दिया गया तो कुछ बच्चे ऐसे सामने आए जिनका कटअप वो क्रॉस ही नहीं हुआ, फिर भी वो पास हो गए। चौथा खुलासा ये हुआ कि हम लोगों का जो ओ एम आर सीट मिला था वो जेपीएससी के पास है ही नहीं, उसके बावजूद भी 57 बच्चों को पास कर दिया गया था प्रोविजनल रिजल्ट मानकर। अगर उनके पास आंसर शीट था नहीं तो वो उन बच्चों को कैसे पास कर सकते हैं, ये बताइए। और हम ये इस चीज़ पे बिल्कुल विश्वास नहीं करते हैं कि उनके पास सिर्फ 57 बच्चों का ओ एम आर सीट नहीं था। ऐसे ऐसे पता नहीं बीस हज़ार या सत्तावन हज़ार भी हो सकता है जो कि जी बिल्कुल जांच में खुलासा होगा।
ये तो जांच में खुलासा होगा।
और हम इसलिए आज सीबीआई जांच की मांग भी कर रहे हैं, ट्विटर कैंपेनिंग भी कर रहे हैं और हमारा कल 15 दिसंबर को आंदोलन है मुख्यमंत्री आवास घेरने का।
अच्छा, ऐसा भी सुनने में आ रहा है कि कई अभ्यर्थियों के मतलब मान लीजिए जो नंबर आए हैं वो लोग फेल हैं और कई उनसे कम नंबर वाले पास हो चुके हैं।
जी। जी बिल्कुल।
इसमें ऐसा क्या मामला क्या है इसमें?
देखिए, जैसे मैं खुद मैं एग्ज़ाम लिखी थी तो मेरा बी सी टू कैटेगरी और मेरा 240 मार्क्स है, लेकिन मैं फेल हूँ और बी सी टू में 130 लाख के भी बच्चा पास है।
हम्म।
ऐसे ऐसे कई कई रिजल्ट सामने, एस टी का, एस टी का जैसे कटअप गया था 230, उसमें एस टी के बच्चे जो सामने आ रहे हैं अभी उनका 230 से कम मार्क्स है, लेकिन वो पास है।
अच्छा।
ऐसे ऐसे रोज़ मामले नए नए मामले सामने आते जा रहे हैं।
अच्छा, माने इस तरह से देखा जाए तो जेपीएससी में गड़बड़ियों का जिन्न रोज रोज नया नया एक नया नया मामला लेकर आ रहा है कि ये ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम है।
जी बिल्कुल बिल्कुल नया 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 खुलासा हो रहा है। जी।
तो अब आप लोगों का आंदोलन अगर जैसा कि स्थिति दिख रही है सरकार की कि सफल होता दिखाई दे रहा है? लग रहा है कि आपको सरकार आपकी बात मानेगी?
देखिए, ये हमारा आंदोलन सफल होगा या नहीं ये तो कोई नहीं जानता, लेकिन हमारा आंदोलन बिल्कुल सही दिशा में जा रहा है, क्योंकि डे वन से जब रिजल्ट प्रकाशित हुई थी तो हमारे हमने दो नवंबर दो नवंबर से अपना आंदोलन स्टार्ट कर दिया था। उसके बावजूद हम लोगों को कटअप भी नहीं बताया गया, जबकि ये एग्ज़ाम का रूल होता है कि जब हम देते हम किस मेरिट पे फेल हुए ना, किस मार्क्स पे हमें फेल कर गए, वो तो बताना उनका कर्तव्य था आयोग का, उन्होंने बताया नहीं। लेकिन जब हमने प्रोटेस्ट करना स्टार्ट किया तो वो वो डर से हमारा कटअप भी दिए, लेकिन वो कटअप गलत है। लेकिन अगर आंदोलन हमारा सफल नहीं हो रहा है तो फिर वो दिन प्रतिदिन वो खुद ही नहीं, जब हमने बोला कि हमारा कटअप दो, वो हमारा कटअप भी दे दिया। हमने बोला कि ओ एम आर सीट दो, तो उन्होंने सीधा बोल दिया कि हमारे पास ओ एम आर सीट नहीं है। तो इस
जैसे ही गड़बड़ी की बात आई थी उसी के अगले दिन से वेबसाइट भी बंद हो गया था, ऐसा?
जी बिल्कुल, हाँ हाँ जी बिल्कुल, वेबसाइट भी बंद हो गया था और हमारे आंदोलन को सप्रेस करने के लिए मेंस का फॉर्म भी फिलअप करने के लिए स्टार्ट कर दिया गया था कि ताकि बच्चे का माइंड थोड़ा डाइवर्ट हो जाए और आंदोलन कमज़ोर पड़ के यहीं दब जाए।
अच्छा, इसमें क्या लग रहा है जो लड़के पास हुए हैं वो आपका साथ दे रहे हैं, जो पास हो चुके हैं?
हाँ बिल्कुल दे रहे हैं, वो भी दे रहे हैं साथ, जो पास, हाँ वो भी दे रहे हैं साथ।
अच्छा, जो पास हुए हैं वो भी दे रहे हैं।
ऐसे ऐसे बहुत बच्चे सामने आए हैं पिछले, आप देख रहे होंगे 45 डेज में, वो भी हमारा साथ दे, क्योंकि उनको पता है कि जब ये आ, ये गलतियाँ पकड़ में आ रही है, घोटालेबाजी, तो कहीं ना कहीं ये इंटरव्यू तक उनका सेटिंग हो चुका है। जिन बच्चों का हुआ है सेटिंग, वो खुद ही बता रहे हैं कि मेरा सेटिंग हो चुका है और मैं पास हो जाऊँगा और ये एग्ज़ाम भी होके रहेगी।
मतलब जेपीएससी के इस तथाकथित घोटाले की बात जो कही जा रही है, कथित घोटाले की बात जो कही जा रही है, इस घोटाले में ऐसे कई लोग हैं जो जिन्होंने नंबर ज़्यादा लाया, कम नंबर वाले पास हो गए। यहाँ तक कि जो पास हो चुके लड़के हैं वो भी इनका साथ दे रहे हैं, क्योंकि उन्हें अभी भी इस बात का डर है कि भविष्य में जाकर कहीं सेटिंग या कोई मामला व्यवस्था टाइट ना रहे इन लोगों का। ठीक है, राष्ट्र समर्पण से रितेश कश्यप, धन्यवाद।